हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करूंगा सब एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों बात करेंगे बेरोजगारी भत्ते को लेकर। जी हाँ दोस्तों, जो बेरोजगारी भत्ता पाने के लिए हमारे पास क्या क्या क्वालिटी होनी चाहिए, क्या क्या योग्यता होनी चाहिए और किस किस को बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। तो दोस्तों भत्ते को लेकर पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर आज हम आपको बताएंगे। टोटल जो भी क्वेश्चन आपके है कि भाई मैंने यहाँ से पढ़ाई की है, वहाँ से पढ़ाई की है, मेरे को भत्ता मिलेगा या नहीं मिलेगा, कितनी उम्र तक मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरी देखे, बहुत ही काम की वीडियो होने वाली है। मगर उससे पहले आप इस चैनल को Subscribe जरूर कर दें और सब्सक्राइबर के बगल में जो बेल का आइकन है उसको भी जरूर प्रेस कर दें, ताकि हम कोई भी सरकारी योजना संबंधित लेटेस्ट न्यूज डालें या फिर कोई भी सरकारी योजना संबंधित लेटेस्ट योजना डालें तो उसकी जानकारी अपने आप आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों बात करेंगे बेरोजगारी भत्ते को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है कि भाई कांग्रेस जैसी सत्ता में आई है, इन्होंने बेरोजगारी भत्ते को वापस जिंदा कर दिया है। क्योंकि पहले लोग बाग इस पर ध्यान नहीं देते थे कि वह कोई भत्ता भी होता है, पता होता है सभी को, जैसे मेरे को भी पता है, लेकिन मैंने आज तक भत्ते का फॉर्म नहीं भरा मेरे लिए। तो अब वापस भत्ता जिंदा हो गया है, सारे लोग एक्साइटमेंट हो गया है भत्ते को लेकर। तो दोस्तों भत्ते के लिए हम आपको पूरी जानकारी दे देते हैं। बेरोजगारों को हर माह पैंतीस सौ रुपये भत्ता पाने के लिए करना होगा ये काम। जी हाँ दोस्तों, आपको अगर भत्ता लेना है तो ये सारी चीजें जो मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ ये फॉलो करना होगा। राज्य सरकार बेरोजगार से किया वादा पूरा करने जा रही है। रोजगार कार्यालयों में पंजीकृत एक लाख स्नातक बेरोजगारों को एक मार्च से बढ़ा हुआ बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने गुरुवार को राजस्थान विश्वविद्यालय में इसकी घोषणा की है। जी हाँ दोस्तों, अभी बुधवार जो गया था इसमें पूरा इसमें घोषणा कर दी है कंप्लीट कि भाई सौ परसेंट अब तो भत्ता दिया जाएगा ही जाएगा। गहलोत ने कहा है कि पुरुष बेरोजगारों को प्रति माह तीन हजार रुपये तथा महिलाओं को निःशक्त बेरोजगार को पैंतीस सौ रुपये प्रति माह भत्ते के रूप में दिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, लड़कों को तीन हजार रुपये और लड़कियों को साढ़े तीन हजार रुपये, ये हमने आपको पहले भी बता दिया है वीडियो के अंदर। और अक्षत योजना के तहत जो ये पहले भत्ता मिलता था वो लड़कों को साढ़े छह सौ रुपये, जो लड़कियां होती है और जो निःशक्तजन होते हैं उनको पहले ये साढ़े सात सौ रुपये दिया जाता था। अब बात करेंगे दोस्तों जो क्वेश्चन आंसर है, सभी लोगों के माइंड में क्वेश्चन आंसर भी चल रहे हैं, क्वेश्चन चल रहा है, क्योंकि कमेंट भी आ रही है मेरे पास कि हमारे को भत्ता मिलेगा नहीं मिलेगा, मैंने ये करा है तो मेरे को भत्ता मिलेगा नहीं मिलेगा। तो आपको देखो सारे क्वेश्चन का जवाब इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। सबसे पहले जो जवाब क्वेश्चन आता है वो है किस उम्र तक ये भत्ता मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, सामान्य वर्ग के अधिकतम तीस वर्ष तथा एस सी एस टी के अधिकतम पैंतीस वर्ष आयु तक। भाई जो भी लड़कों की बात हो रही है अभी इक्कीस से लेकर तीस साल तक की उम्र तक ये भत्ता दिया जाता है। और अगर आप एस सी एस टी के लड़के हो तो आपको इक्कीस से लेकर पैंतीस तक, यानी कि एस सी एस टी को आरक्षण है इसलिए पैंतीस से पैंतीस वर्ष की उम्र तक इनको भत्ता दिया जाता है। लड़कियों का सेम है, इक्कीस से लेकर पैंतीस साल तक लड़कियों को भत्ता मिलता है, उसमें कोई कास्ट वगैरह कोई ऐसी कोई उसमें बोली नहीं गई है। स्नातक डिग्री की जन्मतिथि से उम्र की गणना होगी। तो दोस्तों स्नातक में देखो वैसे तो उम्र होती नहीं है, टेंथ क्लास में उम्र होती है, उसके हिसाब से जो भी डॉक्यूमेंट है आपका उसके हिसाब से इसकी गणना की जाएगी। अब अगला इसमें क्वेश्चन आता है कि भाई अब जो रजिस्ट्रेशन कराएंगे उन्हें लाभ मिलेगा क्या। जी हाँ दोस्तों, ये भी एक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई एक व्यक्ति ने मान लो पहले दो हज़ार बारह में या फिर तेरह चौदह पंद्रह में कभी भी भत्ता ले लिया हो तो उस व्यक्ति को दोबारा भत्ता नहीं मिलेगा। ये बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि भाई मैंने पहले ये ये भत्ता ले लिया है, लेकिन वो दोबारा नहीं भर सकते, क्योंकि इनकी शर्तें होती है कि आप लाइफ में एक बार ही भत्ता ले पाओगे। और जो दोस्तों दूसरा है, इसमें एक और टॉपिक है कि भाई अक्षत योजना के तहत मान लो कि आपने, कल भी मेरे पास कमेंट आ रही थी कि भाई अब जैसे 2019 चल रहा है तो आपने जुलाई जुलाई 2018 या फिर नवंबर 2018 तक भत्ता ले लिया हो, और भत्ता लेते लेते आपको साल भर या छः महीना या डेढ़ साल या जो कुछ भी हो गया हो, लेकिन आपके दो साल कंप्लीट नहीं होने चाहिए, तो उसको भी देखो दोस्तों इस भत्ते का लाभ मिलेगा। मान लो एक साल आपने वो ले लिया पाँच सौ साढ़े छः सौ रुपये जो भी, अब जो बचा है आपको अगला भत्ता ये आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिक, इसमें कोई ऐसी वो नहीं रहेगी। और आपको वही सेम वेबसाइट है भाई, वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करने की व्यवस्था यथावत रहेगी। ई मित्र कियोस्क भी अधिकृत है। हाँ जी हाँ दोस्तों, आप जो भी पहले से आवेदन कर रहे हो सेम प्रक्रिया वही है, कोई भी चेंज नहीं है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप ई मित्र पर जाकर भी इसका आवेदन कर सकते हो। अब अगला इसमें जो क्वेश्चन आता है वो है कौन कौन से दस्तावेज इसमें लगाने होंगे। राज्य के कानूनी मान्यता प्राप्त किसी भी सरकारी व निजी विश्वविद्यालय से स्नातक डिग्री, आधार कार्ड, बैंक खाते और दस्तावेज तथा घोषणा पत्र। जी हाँ दोस्तों, इसमें मैं आपको एक इजीली बता देता हूँ कि भाई इसमें देखो जो लगेगी, जो डॉक्यूमेंट लगेंगे मैं आपको इजीली बता देता हूँ कि इसमें लगेगा दसवीं की मार्कशीट और बीए की यानी कि स्नातक की मार्कशीट, बीए, बीकॉम, बीएससी कोई भी। एक इसमें लगेगा मूल निवास ओरिजिनल, और एक इसमें लगेगा फोटो, एक भामाशाह कार्ड, एक आधार कार्ड और एक आपकी एसबीआई बैंक की पासबुक। जी हाँ दोस्तों, एसबीआई बैंक की पासबुक, ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। एसबीआई बैंक का एक थोड़ा सा हिंट आप समझ लो, स्कॉलरशिप का अकाउंट नहीं होना चाहिए एसबीआई के अंदर और ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपको भत्ता आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और इसमें एक डॉक्यूमेंट और बढ़ा दिया इन्होंने, भाई जो भी है पहले ये सारे डॉक्यूमेंट लगते थे जो मैंने आपको बताया, लेकिन अब एक इनकम सर्टिफिकेट और ये मांगने लग गए, क्योंकि अभी हमने जो भरे थे पिछले महीने भत्ते वो ऑब्जेक्शन में जा चुके हैं, वो इनकम सर्टिफिकेट मांग रहे हैं, आय प्रमाण पत्र, तो वो भी आपको इसके साथ लगाना होगा, तब जाकर आपको भत्ता मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब इसमें अगला क्वेश्चन आता है, मेरा जन्म राजस्थान में हुआ है लेकिन मैंने पढ़ाई बाहर से की है, तो हमें को भत्ता मिलेगा कि नहीं मिलेगा? जी हाँ दोस्तों, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका जो आंसर हम आपको बता देते हैं कि भाई मूल निवास के साथ राजस्थान के ही विश्वविद्यालय से स्नातक होना जरूरी है। जिला प्रशासन से जारी मूल निवास प्रमाण पत्र जरूरी होगा। जी हाँ दोस्तों, हमने जैसा कि आपको बताया कि भाई आप दोस्तों राजस्थान के मूल निवासी होने चाहिए, पढ़ाई भी आपको राजस्थान में करनी होगी। कमेंट आ रही थी कि भाई मैंने फलानी जगह से बीए करी है तो मैं यहाँ भत्ता भर सकता हूँ, तो मैंने उनको क्लियर बोल दिया कि भाई ऐसा कुछ नहीं है। और जो भी आप दोस्तों आपको इसके बारे में समझ में आ गया होगा कि भाई आपको राजस्थान से ही आपके निवास होना चाहिए और राजस्थान से आपको विश्वविद्यालय, कोई भी विश्वविद्यालय से बीए, स्नातक, बीकॉम, बीएससी जो भी है, आप ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। अब इसमें अगला क्वेश्चन आता है कि मैं निजी कार्य करके कमाता हूँ, भत्ते के लिए आवेदन किया तो तो दोस्तों ये देखो मेरे ऊपर भी डिपेंड है और बहुत सारे लोग इसके लिए डिपेंड करते हैं और बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत सारे लोग देखो जॉब करते हैं खुद का, तो वो जो कोई भी धंधा वो कर रहे हैं किसी दूसरे के पास, चाहे खुद का, चाहे जैसे मैं हूँ, जैसे खुद का ही मित्र कियोस्क खोल रहा है, लेकिन मैंने भत्ता मैंने आज तक नहीं भरा, तो ये भी एक क्वेश्चन है।
योजना को ईएसआई पीएफ योजना से जोड़ा जाएगा। स्वरोजगार न होने का शपथ पत्र लेंगे। शपथ पत्र या दस्तावेज फर्जी मिले तो कार्रवाई होगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मान लो खुद का ई मित्र चला रहे हो तो आप भत्ते का अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि आपका पैन कार्ड वगैरह सब अटैच हुआ पड़ा है बैंक के अंदर और आपका ई मित्र के अंदर और सब जगह। और अगर आप दूसरी जगह जॉब कर रहे हो और कंपनी वगैरह में या आपका ई एस पी एफ वगैरह ई एस आई वगैरह कट रहे हैं तो वो भी देखो इसको अप्लाई नहीं कर सकते। कुल मिलाकर बात यह है, अगर आप कोई भी धंधा कर रहे हो तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। छोटा मोटा जो गली कूचड़ी में जो दुकान होती है, अगर आप उसमें काम कर रहे हो तो उसका तो देखो दोस्तों कुछ ऐसे पकड़ में नहीं आती, आप उसका लगा सकते हो। लेकिन जो जो होते हैं ना डॉक्यूमेंट लेवल के जो धंधे, वो जो लोग कर रहे हैं वो इस भत्ते का अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें देखो शपथ पत्र देना होता है और इनकम प्रूफ भी इसमें देना होता है। अब अगला इसमें जो क्वेश्चन आता है वो है दूरस्थ शिक्षा से स्नातक है तो। दूरस्थ मतलब कि भाई अगर हमने राजस्थान से बाहर से बीए वीए कर ली है, स्नातक कर ली है, तो हम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं क्या? तो दोस्तों यह प्रदेश के हर मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक डिग्री वाले लेने वाले ही पात्र होंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर मान लो आपने राजस्थान को छोड़कर हरियाणा, एमपी वगैरह दिल्ली से अगर बीए कर लिए तो आप इसके लिए देखो पात्र नहीं हो। आपको राजस्थान के ही विश्वविद्यालय से, चाहे आप वर्धमान महावीर वीएमओयू के भी स्टूडेंट में बस कमेंट कर रहे थे, और चाहे आप राजस्थान विश्वविद्यालय, चाहे आप मत्स्य यूनिवर्सिटी, चाहे आप ब्रज यूनिवर्सिटी, चाहे जोधपुर, जयपुर, कोई सी भी यूनिवर्सिटी हो आपके पास विश्वविद्यालय, भाई स्नातक डिग्री होनी चाहिए, ग्रेजुएशन, चाहे बीए, बीकॉम, बीएससी, कुछ भी आपका देखो ये सारा मान्य है और आप भत्ते के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब इसमें अगला क्वेश्चन आता है कि भाई सरकार पर कितना बोझ आएगा अगर भत्ता ये सभी को मिलने लग जाएगा तो। तो दोस्तों इसका सीधा सा आंसर है, वर्तमान पंजीकृत संख्या के अनुसार करीब 24 करोड़ रुपए महीना पंजीकरण बढ़ने के साथ भी भार बढ़ेगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे ये भत्ता मिलना स्टार्ट हो जाएगा तीन साढ़े तीन हजार रुपये मंथली, तो देखो सरकार के ऊपर 24 करोड़ रुपए का भार इसका अतिरिक्त आ जाएगा महीने का। तो 24 करोड़ रुपए सरकार को अधिक भार झेलना होगा, तब जाकर आप सभी को देखो भत्ते का फायदा मिलेगा। अब दोस्तों अब इसमें जो हम आपको और बताएंगे भाई इन्हें मिलेगा लाभ केवल, अब हम आपको ये बता रहे हैं कि भाई यही लोग फॉर्म भर सकते हैं, इनके अलावा और कोई नहीं भर सकते। एक परिवार से अधिकतम दो सदस्य को ही भत्ता मिलेगा। कई बार ऐसा होता है, मेरे पास देखो दुकान पर कस्टमर आते हैं, एक लड़का और एक लड़की, दोनों भाई बहन है, दोनों ने स्नातक कंप्लीट कर ली है और तीसरी बहन और उनके, तो वो देखो दो ही लोग अप्लाई कर सकते हैं, तीन लोग अप्लाई नहीं कर सकते, ये इनकी नियम शर्त है। भाई तीन चार लोग भी तो होते हैं स्नातक वाले, तो सबके सब नहीं भर सकते, दो ही लोग इसमें अलाउ है, दो लोगों तक आप भत्ते का फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। एक बेरोजगार तो अधिकतम दो वर्ष तक ही भत्ता मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कई बार होता है कि भाई हमने स्नातक से भत्ता ले लिया और फिर हम देखो बीए से वो एमए से भत्ता लेने की ओर सोचते हैं, लेकिन आपको दो वर्ष तक ही मिलेगा, चाहे आप आज लो कल लो कभी भी लो, दो वर्ष तक ही आपको भत्ता मिलेगा। युवक को बहत्तर हजार रुपये और युवतियों को चौरासी हजार रुपये अधिकतम लाभ मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ये अपना कैलकुलेशन आपने लगा ली होगी तीन हजार और साढ़े तीन हजार रुपये के हिसाब से।
दो लाख रुपए तक वार्षिक आय वाले सदस्य ही इस भत्ते के लिए पात्र होंगे। तो दोस्तों अभी तक तो देखो दो लाख रुपए तक की इसमें आय दे रखी है, लेकिन अभी हाल ही में आपको पता है कि भाई बजट पास हुआ है, इसमें देखो पाँच लाख रुपए तक जो इनकम है, जो पाँच लाख पाँच लाख रुपए तक इसकी कर दी है। तो देखो इसमें चेंजेस हो सकता है, पहले ढाई लाख रुपए था तो इन्होंने दो लाख रुपए दे रखा था, लेकिन अब देखो पाँच लाख रुपए हो गया है। तो इसके बारे में देखो अभी पूरी जानकारी नहीं है, कितनी इनकम प्रूफ रहेगी, कितना क्या रहेगा। तो दोस्तों मेरे हिसाब से सारे भाई बहनों को इसका आंसर मिल गया होगा, जो लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि भाई हम ये भत्ता भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते। तो और अपनी दोस्तों राय आप कमेंट में ज़रूर दें और इस तरह की वीडियो पाने के लिए वीडियो के साथ बने रहे। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ ना कुछ तो नया सीखने को मिला ही होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे और अपने सभी संबंधित रिश्तेदारों फ्रेंड्स को इस वीडियो को शेयर कर दे। और मेरे नए मामले से रिक्वेस्ट है कि चैनल को Subscribe जरूर कर दे। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय भारत।